Mata Mundeshwari, जिसे Mundeshwari Devi के रूप में भी जाना जाता है, एक प्राचीन हिंदू देवी है, जिसे भारत के Bihar में मुंडेश्वरी मंदिर के अध्यक्ष देवता के रूप में सम्मानित किया जाता है। यह मंदिर देश का सबसे पुराना कार्यात्मक मंदिर माना जाता है, जो पांचवीं शताब्दी ईस्वी पूर्व का है। mata mundeshwari ki kahani पौराणिक कथाओं में निहित है और इस क्षेत्र के धार्मिक और सांस्कृतिक इतिहास में बहुत महत्व रखती है। किंवदंतियों के अनुसार Durgasur नाम का एक शक्तिशाली राक्षस था जिसने पृथ्वी पर कहर बरपाया और लोगों को आतंकित किया। देवी देवताओं ने अपने अत्याचार का सामना करने में असमर्थ भगवान ब्रह्मा की मदद मांगी। इसके जवाब में भगवान ब्रह्मा ने एक शक्तिशाली महिला देवता की रचना की, जिसे Mundeshwari Devi के रूप में जाना जाता है, जो राक्षस को खत्म करने और शांति बहाल करने के लिए है। mata Mundeshwari दिव्य हथियारों से सजी और अपने शेर पर्वत पर सवार होकर पृथ्वी पर उतरी और Durgasur के साथ एक भयंकर युद्ध में लगी। दोनों शक्तिशाली प्राणियों के बीच टकराव कई दिनों तक चला। Durgasur ने अपनी काली शक्तियों को खोल दिया और अराजकता पैदा कर दी। हालांकि mata Mundeshwari अपनी दिव्य शक्ति और अटूट भक्ति से प्रेरित होकर विजयी हुई और राक्षस को मार डाला, दुनिया को उसके अत्याचार से मुक्त कर दिया। उनकी विजय की मान्यता में देवी देवताओं ने मुंडेश्वरी मंदिर की स्थापना उसी स्थान पर की जहां युद्ध हुआ था। मंदिर को नागरा स्थापत्य शैली में बनाया गया था, जिसमें जटिल नक्काशी और मूर्तियां देवी के विभिन्न पहलुओं को दर्शाती हैं। mata Mundeshwari से आशीर्वाद लेने के लिए श्रद्धालु मंदिर पहुंचे और उनकी शौर्य और परोपकारिता को श्रद्धांजलि अर्पित की। सदियों से मुंडेश्वरी मंदिर आस्था और भक्ति के प्रतीक के रूप में खड़ा है, जो जीवन के सभी क्षेत्रों से भक्तों को आकर्षित करता है। इसने समय की कसौटी पर खरा उतरा है, साम्राज्यों के उत्थान और पतन को देखा है और आध्यात्मिक ज्ञान के प्रकाशक के रूप में सेवा की है। आज भी mata Mundeshwari एक शक्तिशाली और दयालु देवी के रूप में पूज्य हैं। उनका मंदिर उनकी दिव्य कृपा और उनके भक्तों की अटूट आस्था के लिए एक वसीयतनामा के रूप में खड़ा है। mata Mundeshwari ki kahani लोगों को विपरीत परिस्थितियों में साहस, धार्मिकता और भक्ति को अपनाने और अधिक से अधिक अच्छे के लिए प्रयास करने के लिए प्रेरित करती है।